इस पूरे बजट को अगर मैं कह सकता हूँ किया बजट भारत को फाइब टिलियन डॉलर की एकोनोमी दुनिया के ग्रोथ इंजन के रुप में भारत की भुमिका को और विक्सित भारत की संकल्पना को साकार करने क्या एक आर्थिक दस्तावेच की रुप में या देश की संसत में प्रस्तुत किया गया है 140 करोड जनता जनारदन के लिए समर्पित उनकी आसा उनकी आकांसा और अम्परित काल के संकल्पों को पूरा करने वाली स्वजट के लिए मैं आधने प्रधान मंत्री जी के प्रती आभार वेक्त करता हूँ आधने प्रधान मंत्री से नरेंद्र मोदी जी के मार्क दर्शन में देश की नई संसद में माननिय बित्र मंत्री जी ने देश का आम बजड प्रस्तुत किया है यह बजड सरुस्परसी सरुसमावेसी विकासोनमक 140 करोड भारत वास्यों की आसा आकांसा और अम्रित काल के संकल्पों को फूरा करने वाला सिद्ध होगा आम बजड दोहजार चौबीस पचीस आत्म निर्भर यों विक्सित भारत की निर्मान का एक आर्थिक तस्तावेच है इस आम बजड में अन्तोदे की पावन भावना विकास की असीम संभावना और नौनमेस की नौद्रिष्टी है इस आम बजड में अन्यदाता किसानों की संब्रिदी के लिए एक लाग भावन हजार करोड उपे किर्शी और साइक सेक्टर के लिए महला ससक्ती करण के लिए तीन लाग करोडों पे से अधिक का प्रावधान किया गया है स्वाभाई कृप से आधी आवादी देश के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश के आधी आवादी इससे सरवाधिक लाभानित होने वाली है उन अन्यदाता किसानों के संब्रिदी में आज संसत में प्रस्तुत आम बजट बड़ी भूमिका का निर्महन करने वाला है युवाओं के लिए लाखों नोक्रियों के साथ साथ मध्यम वर्गिये परिवार के लिए प्रतेक्स कर एनि इनकम टेक्स में जो नए टेक्स स्लेब की गोशना हुई है इस सभी अविनंदनिये हैं स्वागत योग्ये हैं इस पूरे बजट को अगर मैं कह सकता हूँ कि अबजट भारत को फाइब टिलियन डॉलर की इकोनोमी मैं बदलने के संकल्प के साथ ही दुनिया के ग्रोथ इंजन के रुप में भारत की भुमिका को और विक्सित भारत की संकल्पना को साकार करने क्या एक आर्थिक दस्तावेच की रुप में यह देश की संसत में प्रस्तुत किया गया है इस एक सो चालीस करोड जनता जनारदन के लिए समर्पित उनकी आसा उनकी आकांसा और अम्परित काल के संकल्पों को पूरा करने वाली स्वजट के लिए मैं आधने प्रधान मंत्रीची के प्रती आभार वेक्त करता हूँ माननी है केंद्रियवित मंत्री माननीया स्रीमती निर्मला सितारमनजी को और उनकी पूरी टीम का में अभिनंदन करता हूँ देखे मध्यमवर्ग ये परिवार में टैक्स के बारे में सबसे बड़ी छूट आज उपलब्द हुई है और ये लंबे वर्ष समय से ये मांग चली आ रही थी तीन लाग तक के प्रतेक्स कर यानि इनकम टैक्स में कोई भी टैक्स नहीं लगेगा इसके साथ साथ अन्य जो स्लैब भी दे गए हैं वे काफी राहत भरे हैं अलग अलग सेक्टर के लिए जो प्रावधान के गए हैं गाओं के लिए गरीब के लिए किसान के लिए नौजवान के लिए MSME सेक्टर के लिए ये लाखों नौकरियों को क्रेट इससे होगा इंडस्ट्री के लिए जो प्रावधान किये गए हैं मुझे लगता है ये सभी स्वागत युग्या हैं और नौजवानों के लिए समाज के हर तपके के लिए महला ससक्ती करण के लिए नदाता किसानों के लिए सभी तपके के लिए जो कुछ भी प्रावधान इसमें किया गया है मैं कह सकता हूँ कि यहां रामराज्य की और धार्णा को साकार करने वाला एक सरस्परसी सरसमावेसी और विकासोनमक बजट की रूप में यहां मोदी तीन का या पहला बजट जाना जाएगा